Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ANTIDOTES फॉर POISONING के बारे में कि जो अलग-अलग POISONING होते हैं तो उसके ट्रीटमेंट के लिए स्पेसिफिक ANTIDOTES वगैरह को यूज़ किए जाते हैं। तो वो ANTIDOTES कौन से और किस तरह से हम उसको यूज़ कर सकते हैं अलग-अलग POISONING कंडीशन को मैनेज करने के लिए। तो सीखते हैं डिटेल में ये VIDEO LECTURE में अबाउट द ANTIDOTES. तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being one lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए STUDY MATERIAL को, test series, VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करें एंड्रॉयड एप्लीकेशन, आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले समझिए ANTIDOTES के बारे में। तो उसका डेफिनेशन क्या है। तो ANTIDOTES is a substance that can counteract a form of POISONING. मतलब कि POISONING के सामने जो काउंटर अटैक करने वाला जो सब्सटेंस है उसको हम कहते हैं एंटीडोट। मतलब कि कोई POISONING हुआ है कि ये कोई एक सब्सटेंस है, ये वाला एक सब्सटेंस का आपको हुआ है POISONING, तो इसकी POISONING की जो इफेक्ट है उसको कम करने के लिए हम जो बाहर से दूसरे सब्सटेंस यूज़ करेंगे उसको हम कहेंगे कि एंटीडोट। कि इसके सामने जो हम दूसरे सब्सटेंस यूज़ करते हैं कि उसको हम कहते हैं कि समझो ए कहते हैं, तो उसके ये अलग-अलग पार्टिकल्स, ये जो एक्स जो आपका पॉइजन है उसके सामने क्या करते हैं, ये काउंटर अटैक कर रहे हैं। ये वाला जो ए है वो समझ लो कि आपके ANTIDOTES है, और एक्स के बजाय समझो कि मैं यहाँ पे पी लिखता हूँ तो पी जो है वो आपका पॉइजन है। तो पॉइजन का जो मॉलिक्यूल है तो ये वाला हो गया आपका पी फॉर पॉइजन। तो ये पॉइजन के सामने बाहर से काउंटर अटैक कर रहे हैं आपके ANTIDOTES के मॉलिक्यूल्स के। ANTIDOTES के मॉलिक्यूल्स को समझो मैं ये वाला कलर देता हूँ, तो ये बहुत सारे ANTIDOTES के जो मॉलिक्यूल आ जाते हैं उसको काउंटर अटैक करने के लिए। तो ये क्या करेंगे कि जो पॉइजन की जो इफेक्ट थी उसको धीरे-धीरे कम कर देंगे और पॉइजन के कारण होने वाली जो टॉक्सिसिटी थी या फिर जो भी पेशेंट की कंडीशन हुई थी वो धीरे-धीरे क्योर करने का काम करेंगे ये ANTIDOTES. तो ANTIDOTES का मेन काम यही होता है कि वो पॉइजन के सामने काउंटर अटैक करते हैं और POISONING की जो इफेक्ट होती है वो धीरे-धीरे क्या कर देते हैं, काफ़ी कम कर देते हैं। तो यही है कॉन्सेप्ट अबाउट द ANTIDOTES की पॉइजन को काउंटर अटैक करने वाले जो सब्सटेंसेस होते हैं उसको हम कहते हैं ANTIDOTES. तो The term antidote is a Greek word that means antididonai, meaning given against, कि किसी के सामने, कि जो पॉइजन है तो उसके सामने देने वाले, उसके अगेंस्ट में जो देने वाले हम मेडिकेशन से उनको कह सकते हैं antidotes. And antidote is a chemical, specially a drug that limits the effect of a poison. कि एक और डेफिनेशन यहाँ पे सिंपल कि एंटीडोट क्या है, तो एंटीडोट एक टाइप का केमिकल ही है कि जो स्पेशली ड्रग भी हम कह सकते हैं कि जो लिमिट करते हैं इफेक्ट ऑफ ए पॉइजन, कि पॉइजन की या फिर जो कोई टॉक्सिसिटी आपके बॉडी के अंदर होती है तो वो टॉक्सिसिटी को रिड्यूस करने के लिए जो केमिकल्स यूज़ करते हैं, और स्पेशली वो केमिकल एक टाइप के ड्रग्स ही है कि जो पॉइजन के सामने काउंटर अटैक करते हैं और उसकी जो इफेक्टिवनेस है उसको कम करके प्रॉपर जो है वो पेशेंट की ट्रीटमेंट करते हैं। A way of preventing और acting against something bad that are also a antidote. And poison antidote destroy the poisoning, कि जो भी पॉइजन का जो एंटीडोट है वो क्या करेगा, एंड डिस्ट्रॉय कर देगा POISONING को और उसकी इफेक्ट, कि जो भी कोई POISONING की इफेक्ट आपको हुई थी वो इफेक्ट को कम कर देगा ये आपका एंटीडोट। तो ANTIDOTES की ज़रूरियत क्यों है, तो नीड ऑफ एन एंटीडोट की the need of antidotes for different drugs happen due to the toxicity of a drugs, और we may say that due to the misuse of the drug and poison. क्या हम जानते हैं कि कुछ ऐसे POISONING सब्सटेंस होते हैं, कुछ ऐसे मेडिकेशंस होते हैं कि समझो कि उसका किसी ने मिसयूज़ किया है, वो मेडिकेशंस या फिर वो ड्रग सब्सटेंसेस की टॉक्सिसिटी हुई है, तो वो टॉक्सिसिटी के कारण किसी की तबीयत ख़राब ना हो, एज वेल एज उसकी डेथ ना हो आगे जाके, और प्रॉपर हम उसकी ट्रीटमेंट कर सके, सारवार कर सके, तो उसी के लिए ANTIDOTES वगैरह की ज़रूरत रहती है। तो toxicology is the study of the effect of poison on the function of a living system. All things are poison and nothing is without the poison. Only the dose permit something not to be poisonous. तो ये काफ़ी एक गोल्डन सेंटेंस कहा है कि सभी सब्सटेंसेस समझो कि आप एक्सेस अमाउंट में लेते हैं तो वो बन सकते हैं पॉइजनस, कि सिर्फ उसका जो डोज है वो ही परमिट करता है उसके सेफ यूज़ को। कि समझो कि कोई मेडिसिन है तो ये मेडिसिन की पॉइजनस इफेक्ट आपको कब मिलती है कि जब उसका आप ओवरडोज करते हैं। जैसे आप देखो कि सिर्फ एक टैबलेट की समझो की ज़रूरत थी, कि इसमें से सिर्फ एक ही टैबलेट लेने की ज़रूरत थी, बट समझो कि आप ये सारी टैबलेट ले लेते हैं तो क्या हुआ, ये मिसयूज़ हो गया उसका। और जब इस तरह से कोई मिसयूज़ कर लेता है कि सिर्फ एक ही टैबलेट की ज़रूरत थी या फिर ज़्यादा से ज़्यादा आपको दो टैबलेट की ज़रूरत थी, बट उसके सामने ये समझो कि आप चालीस पचास जितनी टैबलेट यूज़ कर लेते हैं तो वो फिर जो मेडिसिन जो उसकी मेडिसिनल इफेक्ट देती थी उसकी जगह देगी अपनी पॉइजनस इफेक्ट, या फिर उसको हम कह सकेंगे कि उसके टॉक्सिसिटी।
So all things are poison and nothing is without the poison, only the dose permit. कि एक टैबलेट का डोज समझो कि था 500 मिलीग्राम, दो टैबलेट लेते हैं तो 1000 मिलीग्राम आपको डोज मिलता है। बट समझो कि आप इतने सारे टैबलेट्स ले लेते हैं तो काफ़ी सारा डोज आपके बॉडी के अंदर जाता है, जिसके कारण हम कह सकते हैं कि इतने सारे समझो कि कोई टैबलेट ले लेता है तो उसके कारण जो है वो पॉइजनस इफेक्ट उसके अंदर होगी, टॉक्सिसिटी होंगी। और यही टाइप के जो टॉक्सिसिटीज़ कई बार होते हैं, कोई पर्सन इसका मिसयूज़ कर लेता है, कोई पॉइजन को यूज़ कर लेता है, उसकी ट्रीटमेंट के लिए, उसका इलाज करने के लिए ज़रूरत पड़ती है अलग अलग ANTIDOTES की। तो अब जानिए कि किस तरह से कोई POISONING को मैनेज किया जाता है। तो सबसे पहले to remove the unabsorb poison, कि जब कोई पर्सन पॉइजन ले लेता है या फिर कोई मेडिकेशंस के ओवरडोज के कारण, कि जैसे अभी हमने प्रीवियस स्लाइड में ही देखा कि एक या दो टैबलेट की ज़रूरत है, उसके सामने समझो कि कोई पर्सन पचास टैबलेट ले लेता है तो उसमें से कुछ ड्रग तो एब्जॉर्ब हो जाएगी, बट बाकी की अभी उसके समझो कि स्टमक वगैरह में है। तो ज़रूरी है कि जो अनएब्जॉर्ब हुआ जो पॉइजन है उसको जो है वो आप रिमूव करवा दो। To remove the unabsorb poison, की जो पॉइजन अभी तक एब्जॉर्प्शन नहीं हुआ है वो पॉइजन को आप जो है वो उसकी बॉडी में से रिमूव करवा सकते हैं। और उसके लिए एक ऑप्शन रहता है वॉमिटिंग करवाना, to treat and excrete the absorb poison. एक तो अनएब्जॉर्ब पॉइजन को भी रिमूव करवाना कि जो अभी तक स्टमक में ही है, तो टैबलेट्स का जो ओवरडोज लिया था तो वो समझो कि अभी तक टैबलेट्स कुछ डिजोल्व नहीं हुई, एब्जॉर्ब नहीं हुई उसकी, तो वो वॉमिटिंग करवा के आप जो है वो बाहर निकल सकते हैं। उसके लिए इमेटिक्स वगैरह को यूज़ करते हैं। Emetics can also be use to remove the poison by vomiting. तो ये हो गया ये फर्स्ट वाले जो ऑप्शन का प्रॉपर जस्टिफिकेशन। अब ये वाला समझो कि जो सेकंड वाला पॉइंट है ये, तो to treat and excrete the absorb poison, कि अब जो पॉइजन कुछ एब्जॉर्ब हो गया है पर्सन की बॉडी के अंदर, तो उसके सामने ज़रूरी है प्रॉपर इस टाइप की ANTIDOTES देना। कि समझो कि ये कोई एंटीडॉट है, तो फिर आप क्या करेंगे कि ये ANTIDOTES जो है उसको समझो कि पेशेंट ओरली लेता है तो ओरली दे सकते हैं, इंजेक्शन के देने के इंजेक्शन से देने की ज़रूरत है तो आप उसका इंजेक्शन वगैरह भी पर्सन को दे सकते हैं। और इस तरह से आगे जो है वो प्रॉपर आप सिस्टमेटिकली उसकी ट्रीटमेंट जो है वो स्टार्ट करते हैं। So step for general treatment वो समझ लो कि किस तरह से अलग अलग स्टेप्स फॉलो किए जाते हैं POISONING मैनेजमेंट के लिए। तो सबसे पहले रिमूवल ऑफ अनएब्जॉर्ब पॉइजन, कि जैसे यहाँ पे हमने बात की कि वॉमिटिंग करवा के आप अनएब्जॉर्ब पॉइजन को जो है वो उसके बॉडी में से बाहर निकाल सकते हैं। सेकंड है कि यूज़ ऑफ एंटीडॉट, कि जैसे अब ये वाली बात है कि ये वायल के अंदर समझो कि कोई टॉक्सिसिटी का एंटीडॉट है तो ये एंटीडॉट जो है वो आप पर्सन को दे सकते हैं, इंजेक्शन से दे सकते हैं, ओरली भी दे सकते हैं।
कुछ एंटीडोट इनहेलेशन के थ्रू भी दिए जाते हैं। फिर बात आती है कि एलिमिनेशन ऑफ एब्जॉर्ब पॉइजन, कि एब्जॉर्ब किया हुआ पॉइजन आप जो है उसका एलिमिनेशन करवा सकते हैं। और एलिमिनेशन के लिए बहुत सारे जो अलग अलग टेक्निक्स से आप उसका एलिमिनेशन करवा सकते हैं कि यूरिन के थ्रू भी एलिमिनेशन होता है। फिर बात करें तो स्टूल के थ्रू हो जाता है, वॉमिटिंग के थ्रू भी हो सकता है, और प्रॉपर यूज़ ऑफ ANTIDOTES. और चौथा है कि सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट, कि अब जो भी ट्रीटमेंट है आगे कि समझो कि पेशेंट थोड़ा स्टेबल हो रहा है तो आगे उसके सिम्टम्स के बेसिस पे प्रॉपर ट्रीटमेंट जो है वो की जाती है कि जो भी उसके सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं उसके अकॉर्डिंग टू आप आगे मेडिकेशन स्टार्ट करके उसकी ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो अब जानते हैं कौन से ऐसे अलग अलग पॉपुलर ANTIDOTES है कि जो अलग अलग पॉइजनिंग्स के अंदर यूज़ किए जाते हैं। तो सबसे पहले समझिए कि एसिटामिनोफेन POISONING. तो एसिटामिनोफेन मतलब कि हमारी पॉपुलर ड्रग पीसीएम की, जिसको हम कहते हैं पैरासीटामोल। तो पैरासीटामोल की जो मेडिसिन है फीवर की, बट यही मेडिसिन का कोई करता है मिसयूज़ या फिर उसको ओवरडोज के अंदर आप यूज़ कर लेते हैं, कि ओवरडोज कर लेते हैं कि समझो कि ज़्यादा से ज़्यादा आप तीन टैबलेट लेते हैं पैरासीटामोल की, कि वन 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 इस तरह से तीन टैबलेट आप लेते हैं कि एक मॉर्निंग में लेते हैं, एक आफ्टरनून में लेते हैं और फिर आप रात को एक लेते हैं। तो इस तरह से मॉर्निंग, आफ्टरनून एंड नाइट ये तीन टैबलेट आप लेते हैं खाना खाने के बाद या फिर अच्छे से ब्रेकफास्ट करने के बाद। बट कोई पर्सन ये तीन टैबलेट के बजाय समझे कि पचास टैबलेट ले लेता है या फिर उससे भी ज़्यादा बहुत सारे टैबलेट वो यूज़ करता है, उसकी टॉक्सिसिटी हो गई है, बॉडी के अंदर POISONING हो गया है, तो वो POISONING को ट्रीट करने के लिए आप एसिटाइल सिस्टीन को देंगे एज अ एंटीडॉट। तो ये एसिटाइल सिस्टीन आपके लिए बनेगा antidote for the poisoning of acetaminophen की, जिसको हम कहते हैं पैरासीटामोल। उसी तरह से जो सेकंड ड्रग है हमारी, that is Tensilon as a antidote. तो टेंसिलॉन यूज़ किया जाता है किसी को जब क्यूरारे करके जो एक हर्बल मेडिसिन आती है उसका POISONING होता है, तो क्यूरारे के POISONING के अंदर टेंसिलॉन यूज़ होता है एज एंटीडॉट। फिर क्यूमाडिन का समझो कि POISONING हुआ है तो उस वक्त विटामिन के जो है वो यूज़ किया जाता है एज अ एंटीडॉट। फिर डिजिटालिस POISONING के अंदर डिजिबिंट यूज़ होता है। एंड साइनाइड के POISONING के अंदर कि कई बार आप देखते हो कि साइनाइड का POISONING हुआ है तो उसके अंदर एमाइल नाइट्राइट या फिर सोडियम नाइट्राइट जो है वो यूज़ किया जाता है एज अ एंटीडॉट। तो ये हो गए first five most important and popular antidotes for various poisoning. Second slide में देखते हैं दूसरे कुछ ANTIDOTES की, जब बेंजोडाइजेपिन्स का आपको POISONING हुआ है तो उस वक्त ANTIDOTES के तौर पे दिया जाता है फ्लूमाजेनिल।
फिर आयरन POISONING है तो उसके अंदर और डिसफेरल करके जो आता है मेडिसिन उसको दिया जाता है ANTIDOTES के तौर पे। लेड का POISONING है तो उसके अंदर ई डी टी है, इथिलीन डायमाइन टेट्रा एसिटेट या फिर बी ए एल को हम यूज़ करते हैं। इथिलीन POISONING के अंदर एंटीजोल को यूज़ किया जाता है। मैग्नीशियम सल्फेट के POISONING में कैल्शियम ग्लूकोनेट को हम यूज़ करते हैं। फिर है पेनिसिलिन, तो पेनिसिलिन के समझे कि किसी को टॉक्सिसिटी हुई है, पेनिसिलिन को बहुत सारे एक्सेसिव अमाउंट पे ले लिया गया है, तो हम जानते हैं कि पेनिसिलिन तो एक एंटीबायोटिक है, तो उसके टॉक्सिसिटी के अंदर एंटीडोट जो हम यूज़ करते हैं that is epinephrine. फिर है मॉर्फिन सल्फेट, तो उसके टॉक्सिसिटी के अंदर नालोक्सोन हाइड्रोक्लोराइड जो है वो यूज़ किया जाता है एज ए एंटीडोट। फिर है विनक्रिस्टिन, तो विनक्रिस्टिन की जो विंका अल्कलॉइड है कैंसर के ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है, बट समझो कि उसके ओवरडोज के कारण, उसके एक्सेसिव यूज़ के कारण जो टॉक्सिसिटी हुई है, POISONING हुआ है, तो उसके ट्रीटमेंट में आप हाई एल्यूरोनिडेज को यूज़ कर सकते हैं। फिर बात आती है नियोस्टिग्मिन, तो नियोस्टिग्मिन के POISONING के अंदर प्रालिडॉक्साइम क्लोराइड को हम यूज़ करते हैं। फिर है मेस्टिनॉन, तो मेस्टिनॉन के लिए एट्रोपिन सल्फेट को यूज़ किया जाता है एज अ एंटीडोट। आगे सीखते हैं नंबर 16, तो इथिलीन ग्लाइकॉल का समझो कि POISONING हुआ है तो उस वक्त इथेनॉल से आप उसको जो है वो ट्रीट कर सकते हैं। 70 नंबर में देखें तो कैफीन का POISONING है तो उसमें स्मॉलॉल को यूज़ किया जाता है। फिर नंबर 18 में हम देखें तो बीटा ब्लॉकर्स का जब POISONING होता है, बीटा ब्लॉकर्स के जो ड्रग है कि प्रोप्रोनालॉल है, एटेनोलॉल वगैरह, तो जितने भी लॉल वाले बीटा ब्लॉकर्स है उसके POISONING के अंदर ग्लूकागोन को जो है उसको यूज़ किया जाता है एज अ एंटीडोट। फिर बारबिचुरेट्स जो मेडिकेशन है उसके POISONING के अंदर जो चारकोल या फिर जो हम एक्टिवेटेड चारकोल कहते हैं कि जो यूनिवर्सल ANTIDOTES के अंदर भी यूज़ किया जाता है उसको हम यूज़ करते हैं as antidote. And metaproterenol POISONING के अंदर इस्नोलॉल को हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ 20 तक हमने कंप्लीट किए। आगे समझते हैं 21 नंबर that is cholinesterase inhibitors की जब आपको टॉक्सिसिटी हुई है तो उस वक्त एंटीडोट का काम करेगा एट्रोपिन। कि जैसे कॉलिनेस्टरेज इनहिबिटर है तो वो समझो कि किसी ने हायर डोज वगैरह में ले लिया है, उसकी टॉक्सिसिटी हुई है, POISONING हुआ है, तो उसके अंदर एट्रोपिन जो है वो आपके लिए फर्स्ट चॉइस बनता है एज अ एंटीडोट। फिर हेपेरिन जो है एंटीकोएगुलेंट, उसके POISONING के अंदर प्रोटामाइन सल्फेट जो है वो उसका एंटीडोट बनता है। तो ये खास याद रखिए, मोस्ट I am P point है ये कि ये सब एमसीक्यूज़ के अंदर भी आपको पूछा जा सकता है, वाइवा में के अंदर भी ज़रूरी है, एज वेल एज समझो कि आप प्रैक्टिस वगैरह कर रहे हैं तो भी ये एंटीडोट्स का जो नॉलेज है वो आपके पास अच्छे से होना चाहिए। फिर जो आइसोनियाजिड है उसके POISONING के अंदर विटामिन बी सिक्स की जिसको पायरिडॉक्सिन कहा जाता है, आयरन सॉल्ट्स के POISONING के अंदर डिसफेरोक्सामाइन, ये खास याद रखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो आयरन के जो सॉल्ट होते हैं उसके POISONING के अंदर डिफेरोक्सामाइन यूज़ किया जाता है। वारफेरिन का जो POISONING होता है उसमें विटामिन के को हम यूज़ करते हैं। 26 नंबर की जो सैलिसाइलेट्स है उसके POISONING के अंदर चारकोल या फिर एक्टिवेटेड चारकोल आप यूज़ कर सकते हैं। क्विनिडीन POISONING के अंदर sodium bicarbonate, muscarinic receptor blocker से और उनके समझो कि POISONING हुई है, टॉक्सिसिटी हुई है, ओवरडोज ले लिया है, तो उस वक्त फाइजोस्टिगमिन को यूज़ करके आप उसकी इफेक्ट को कम करके उसको एज ए एंटीडोट यूज़ कर सकते हैं। कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स जो है उसके लिए भी ग्लूकागोन यूज़ किया जाता है। एंड साइक्लोफॉस्फामाइड के POISONING के अंदर मैसना, कि यह वाला जो आप मैसना का जो इंजेक्शन दे रहे हैं, देख रहे हैं, उसको जो है वो पेशेंट को दिया जाता है कि जब साइक्लोफॉस्फामाइड्स का POISONING होता है। 31 नंबर में देखें तो जो डोपामाइन है, डोपामाइन का ओवरडोज हुआ है, टॉक्सिसिटी हुई है, तो उस वक्त फेंटोलामाइन, फ्लोरोयूरेसिल के अंदर ल्यूकोवोरिन कैल्शियम हम यूज़ करते हैं एज एंटीडोट। इंसुलिन इंजेक्शन का ओवरडोज, तो यहाँ पे समझिए इंसुलिन इंजेक्शन का जो ओवरडोज है तो उसका ओवरडोज से क्या हो, होगा, तो इंसुलिन हमें पता है कि डायबिटीज़ के टाइप वन पेशेंट को यूज़ किया जाता है, उसके ओवरडोज के कारण ग्लूकोज जो है वो आपकी बॉडी के अंदर काफ़ी कम हो जाता है कि जिसको हम कहते हैं हाइपोग्लाइसीमिया। तो ग्लूकोज कम होने करने के कारण जो प्रॉब्लम प्रोड्यूस होगा उसको हम कहते हैं low blood sugar. Low blood sugar के जब ब्लड शुगर काफ़ी कम हो जाती है पर्सन की, तो ये लो ब्लड शुगर को फिर से मैनेज करने के लिए एंटीडोट एक ही रहेगा, that is glucose. कि जितना हो सके तुरंत फटाफट पेशेंट को आप जैसे ग्लूकोज देते हैं तो जो इंसुलिन इंजेक्शन के ओवरडोज के कारण जो टॉक्सिसिटी हो गई, उसकी जो ओवरडोज के कारण जो कंडीशन प्रोड्यूस हो गई, ग्लूकोज लेवल काफ़ी कम हो गया, शुगर काफ़ी कम हो गई पर्सन की, तो उस वक्त ये ग्लूकोज को यूज़ करके आप उसकी जो है वो ट्रीटमेंट कर सकते हैं कि जिससे जो फिर से पेशेंट के अंदर शुगर लेवल प्रॉपर आ जाएगा। फिर जो मेथोट्रेक्सेट की जो एंटी कैंसर ड्रग है उसकी POISONING के अंदर भी ल्यूकोवोराइन कैल्शियम जो है वो यूज़ होता है एज अ एंटीडोट की। जो फ्लोरोयूरेसिल जो ड्रग है उसके POISONING के अंदर भी यूज़ होता है। तो ये खास याद रखें कि जो कुछ कॉमन ANTIDOTES है। फिर ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स की जो अलग अलग एंटी डिप्रेसेंट्स ड्रग्स आती है ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट क्लास की, तो वो क्लास के किसी भी ड्रग के टॉक्सिसिटी के अंदर हम फाइजोस्टिगमिन को यूज़ कर सकते हैं।
फिर जो पोटासियम है तो पोटासियम की टॉक्सिसिटी हुई है, काफ़ी एक्सेसिव पोटेशियम आपके बॉडी के अंदर डेवलप हो गया है, तो उस वक्त इंसुलिन एंड ग्लूकोज ये दोनों दिए जाते हैं एज अ एंटीडॉट। फिर क्लोरोक्विनाइन जो है उसके टॉक्सिसिटी के अंदर डायजेपाम जो है वो यूज़ किया जाता है। फिर एम्फेटामाइन जो है उसकी टॉक्सिसिटी या POISONING के अंदर प्रोप्रानोलोल की जो बीटा ब्लॉकर है उसको हम यूज़ करते हैं। आर्सेनिक का POISONING, ये सबसे इम्पोर्टेंट है कि आर्सेनिक POISONING के अंदर डीमेरकैप्रोल जो है वो यूज़ किया जाता है कि वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी जो है हम ये कह सकते हैं कि आर्सेनिक POISONING में कौन सा एंटीडोट, तो that is a dimercaprol. And carbamate के पॉइजनिंग्स के अंदर एट्रोपिन या फिर एट्रोपिन सल्फेट को हम यूज़ करेंगे एज ए एंटीडोट। 41 नंबर का देखो कि जो मोनो एमाइनो ऑक्सीडेज इनहिबिटर है कि जिसको माओ इनहिबिटर्स हम कहते हैं, तो उसके POISONING के अंदर फेंटोलामाइन यूज़ किया जाता है। ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स के POISONING के अंदर benzodiazepine, phenytoin as well as physostigmine को आप यूज़ कर सकते हैं एज अ एंटीडॉट। फिर जो सिलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर्स है उनके POISONING या फिर ओवरडोज के अंदर साइक्लोहेप्टाडिन यूज़ किया जाएगा एज एंटीडॉट। बेंजोडाइजेपिन्स के अंदर फ्लूमाजेनिल, बीटा एंटागोनिस्ट के लिए ग्लूकागोन या फिर एपिनेफ्रिन, ग्लूकागोन या फिर एपिनेफ्रिन। सैलिसाइलेट के POISONING के अंदर एक्टिवेटेड चारकोल, थियोफाइलिन के लिए भी हम चारकोल या फिर बीटा एंटागोनिस्ट यूज़ कर सकते हैं। ग्लूकोज एंड इंसुलिन का जो POISONING होता है तो उसके अंदर सोडियम पॉलीस्टायरीन सल्फोनेट के समझो कि ग्लूकोज एंड इंसुलिन दोनों यूज़ करता है कोई पेशेंट, तो उसके कारण जो टॉक्सिसिटी हुई तो उसके अंदर सोडियम पॉलीस्टायरीन सल्फोनेट यूज़ किया जाता है। ओपियोइड POISONING के अंदर नालोक्सोन काफ़ी फेमस है ये कि जो ओपियोइड्स होते हैं उसके POISONING किसी को हुआ है तो नालोक्सोन या फिर नालमेफिन को हम यूज़ करेंगे एज ए एंटीडोट। और आखिरी नंबर 50 वाला देखो तो आइसोनियाजिड के POISONING के अंदर पायरिडॉक्सिन की जिसको हम कहते हैं विटामिन बी सिक्स। उसके अलावा भी कुछ ऐसे एंटीडोट है कि जिसको हम कहते हैं यूनिवर्सल एंटीडोट, कि जब आपको नेचर ही पता नहीं है कि कौन से टाइप का पॉइजन है, मतलब कि ये वाली स्लाइड में वापस आओ कि आपको पता है कि किसी को आइसोनियाजिड का POISONING हुआ है तो ये POISONING जो है उसके अंदर आपको नेचर पता है कि POISONING का नेचर आपको पता है कि आइसोनियाजिड के कारण पर्सन को POISONING हुआ है, वो आपने डिटेक्ट कर लिया।
बट आपको पता ही नहीं है कि कौन से टाइप का POISONING है, तो उस वक्त यूनिवर्सल एंटीडोट जो है वो पर्सन को दिया जाता है। So this antidote is called universal because it can be used in all cases of poisoning, especially when the nature of poison is unknown. And universal antidote is given around 15 to 30 gram orally and it can be repeated 12 to 4 or 12 to 24 hourly. और इसको हिंदी में हम कह सकेंगे कि विषप्रतिकारक, कि जो एंटीडोट को विषप्रतिकारक कह सकते हैं, और विष कारक, विषप्रतिकारक खासकर जब, जब हमें जहर की प्रकृति कंप्लीटली अज्ञात है, कि जहर की प्रकृति हमें पता नहीं है कि कौन से टाइप का जहर है, कौन से टाइप का POISONING है, उसको पता ही नहीं है, तो यूनिवर्सल एंटीडोट यूज़ करते कि जिसका कंपोजिशन में रहेगा चारकोल 50% रहता है उसके दो पार्ट, फिर मैग्नीशियम ऑक्साइड रहता है एक पार्ट 25% और बाकी का एक पार्ट रहेगा टेनिन्स, कि उस तरह से टोटल 100% कंपोजिशन तैयार होगा कि ये हो गया आपका चारकोल, ये होगा मैग्नीशियम ऑक्साइड और ये हो गया आपका टेनिन। कि समझो कि आप 100 ग्राम बनाते हैं तो 50 मिलीग्राम जो है वो, अ, 50 ग्राम लेंगे आप चारकोल को, 50 ग्राम ले लेंगे, अ, 25 ग्राम लेंगे आप मैग्नीशियम ऑक्साइड और बाकी का 25 ग्राम लेंगे टेनिन, और इस तरह से टोटल 100 ग्राम का यूनिवर्सल एंटीडोट आप बना सकते हैं। तो चारकोल की जो 50% की जो ये वाला चारकोल आप यूज़ कर सकते हैं। फिर ये क्या करता है कि एड्सॉर्प्शन का काम करता है पॉइजन को। फिर magnesium oxide obtained from the milk of magnesia which result in neutralization of poison, की जो भी पॉइजन है उसको न्यूट्रलाइज करने का काम करेगा। और टेनिन जो है obtained from the strong tea which result in precipitate of the metal alkaloid glucose, uh, glucosides and neutralization of alkali also. तो ये तीनों कॉम्बिनेशन में क्या करेंगे कि कोई ऐसा पॉइजन है एसिडिक टाइप का तो उसको न्यूट्रलाइज करने का काम करेगा, साथों साथ एब्जॉर्प्शन का भी काम करेंगे और न्यूट्रलाइजेशन, साथों साथ प्रेसिपिटेशन। तो ये चार अलग-अलग कॉन्सेप्ट के ऊपर ये आपका यूनिवर्सल एंटीडोट काम करके टॉक्सिसिटीज़ को कम करने का काम करता है। तो ये था हमारा special lecture about the antidotes. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, ये वाला व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है PHARMAROCKS का, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। एंड्रॉयड यूज़र है तो डाउनलोड करें एंड्रॉयड एप्लीकेशन, आईफोन यूज़ कर देते हैं ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। और एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। So good luck and all the best.